सिक्किम में बादल फटने के बाद तीस्ता नदी में अचानक बाढ़ आने की वजह से 23 जवान लापता हो गए। डिफेंस प्रो के मुताबिक लोहनत झील के ऊपर मंगलवार देर रात करीब डेढ़ बजे के आसपास बादल फटा। इसके बाद लाचेन घाटी में तीस्ता नदी में अचानक बाढ़ आ गई। नदी से लगे इलाके में ही सेना का कैंप था, जो बाढ़ की चपेट में आने के बाद बह गया। गुवाहाटी के डिफेंस प्रो ने बताया, अचानक पानी बढ़ने के कारण चुंगथांग बांध से पानी छोड़ना पड़ा। इसके बाद निचले इलाके भी डूबने लगे हैं। यहाँ सिंगताम के पास बारदांग में खड़े सेना के 41 वाहन डूब गए। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह के घर बुधवार सुबह सात बजे ईडी की टीम पहुंची। यह छापेमारी संजय सिंह के दिल्ली वाले घर में हो रही है। बताया जा रहा है करीब सात से आठ अधिकारी आबकारी नीति केस के सिलसिले में छानबीन कर रहे हैं। आबकारी नीति केस की चार्जशीट में संजय सिंह का भी नाम है। पश्चिम बंगाल का बकाया देने की मांग को लेकर कल दिल्ली में तृणमूल कांग्रेस पार्टी टीएमसी ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर हल्ला बोला। देश भर से टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने इस प्रदर्शन में भाग लिया। अब ममता बनर्जी की पार्टी ने आरोप लगाया है कि प्रदर्शन के दूसरे दिन पुलिस ने उसके सांसदों और नेताओं के साथ हाथापाई की। इतना ही नहीं, उन्हें बेरहमी से घसीटा भी गया। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी बॉम्बे की कैंटीन में शाकाहारी भोजन के लिए अलग मेज करने को लेकर विरोध छिड़ गया है। आईआईटी बॉम्बे के एक छात्र संगठन ने दावा किया है कि छात्रावास की कैंटीन में शाकाहारी भोजन के लिए मेजें अलग करने का विरोध करने वाले छात्रों पर प्रशासन ने दस हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। एशियाई खेल 2023 में भारत ने अपना अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। भारत की झोली में 16 स्वर्ण सहित 71 पदक आ चुके हैं। अब तक एशियाई खेलों में भारत ने अपना सबसे बेहतरीन प्रदर्शन 2018 में किया था। तब भारत ने कुल 70 पदक जीते थे। एशियाई खेलों के 11वें दिन ज्योति सुरेखा और ओजस देवतले की जोड़ी ने देश को इकहत्तरवां पदक दिलाया और एशियाई खेल 2023 को भारत के लिए यादगार बना दिया। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।